Hello friends, how are you all. मैं HUKUM PATEL स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए इस वीडियो में हम देखने वाले हैं unseen poem के जो क्वेश्चंस होते हैं उसको किस तरह से आपको सही सही Solve करनी चाहिए और कैसे कौन से पैटर्न से आप उसको बहुत ही अच्छे से Solve कर सकते हैं। आपके टीचर एग्जाम या CTET exams में ये क्वेश्चंस आते हैं, तो डेफिनेटली ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आपके लिए। तो वीडियो लास्ट तक देख लीजिए और जान लीजिए कि कैसे आपको unseen poem को Solve करनी चाहिए। चलिए तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ना हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आ, कुछ टिप्स आपको Solve करने का, फिर हम देखेंगे लास्ट जो एग्जाम हुए थे आपके वहाँ पर कैसे क्वेश्चंस आए थे और उसको आपको किस तरह से Solve करनी चाहिए था। चलिए तो फिर सबसे पहले बात करते हैं, it is an unseen poetry, है ना। आप एक, एक अनसीन पोएट्री है जिसको आपको Solve करना है, तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले उस पोएट्री को पढ़ेंगे एक बार। सबसे पहले शुरू में पढ़ लीजिए और ये पता लगाइए कि वो उस पोएम का ना टोन कैसा है, कौन से टोन में वो पोएम लिखा गया है, है ना। टोन का मतलब क्या होता है, टोन मीन्स होती है कि वो उस पोएम का मीनिंग क्या है, उस पोएम में क्या बताना चाह रहा है, ठीक है, वो होती है उस पोएम का टोन। उसके बाद उसको जस्ट समझने के बाद, जैसे कि हम पहले वीडियो में डिस्कस किए थे अनसीन पैसेज वाले में, आपको ना क्वेश्चंस को एक बार पढ़ लेनी चाहिए कि क्वेश्चंस में टैग वर्ड्स कौन कौन से हैं। टैग वर्ड्स मतलब कौन कौन से ऐसे शब्द हैं जिनको आपको उस पोएम में ढूंढनी है, तो फटाफट उनको जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके कीवर्ड्स आपको ढूंढ लेनी चाहिए। उसके बाद उस पोएम को एक बार फिर से अच्छे से और समझ के पढ़नी चाहिए। अगर उस पोएम में ऐसे कुछ वर्ड्स है जैसे happy, death, born, silent, light, darkness, है ना, इस तरह से, तो ये आपको बताते हैं कि वो कौन से टोन का पोएम है, ठीक है। अगर पोएम में आपको सैड, डेथ, ग्रेव, है ना, साइलेंट, डार्कनेस, इस तरह के वर्ड्स दिखती है तो समझ जाइए कि वो एक सैड टोन का पोएम है, है ना। या हैप्पीनेस और ऐसा कुछ वर्ड दिखता है तो ये समझना है कि वो एक हैप्पी टोन से रिलेटेड या डिलाइट टोन का पोएम है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि आपको ना उसकी पोएम को फीलिंग्स को गेट करने की कोशिश करना है, ठीक है। चलिए अब हम आगे देखते हैं एग्जाम्पल पोएम का, और ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जो पिछले एग्जाम्स में आपके टीचर एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं फिर कैसा पोएम आया था और उसको कैसे आपको Solve करके सही आंसर लाने चाहिए। तो ये आपके लास्ट टीचर एग्जाम में आया हुआ एक पोएम है, ठीक है। इस पोएम को हम अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे कि कैसे इसके आंसर्स आप सही निकाल सकते हैं। तो इस तरह से एक पोएम है जिससे थोड़ा बहुत हमको अभी समझ में आया कि ये एक ऐसे बर्ड के बारे में है जो केज या पिंजरे में बंद होती है और उसका कंपैरिजन किया गया है कैसे बर्ड से, कैसे बर्ड से जो खुले में उड़ते रहते हैं आसमान में या फ्री रहते हैं वैसे बर्ड से, ठीक है। चलिए इसके क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट थोड़ा सा जल्दी से। तो पहला क्वेश्चन है grave of dreams, grave of dreams. तो ये ऐसे जो वर्ड्स होंगे ना उनको आपको ना कीवर्ड्स उसको लिख के रख लीजिए साइड में पहले, है ना, जो जितने भी क्वेश्चंस है फिर उसको उसमें ढूंढेंगे। तो ग्रेव ऑफ ड्रीम्स ये पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्लेम द स्काई, इसका मतलब, तो ये claim the sky, claim word को आप कीवर्ड बना के रख लीजिए या एक जगह लिख के रख लीजिए अपने पेपर में, ठीक है। उसके बाद है ट्रील, ट्रील वर्ड का पोएम में मीनिंग पूछा गया है, तो ट्रील वर्ड हमारा कीवर्ड है, इसको हमको मीनिंग में ढूंढना है, ट्रील, है ना। उसके बाद है the word and phrase in the poem describe the cage birds restlessness, तो इसको भी हमको वहां पर ढूंढना है। उसके बाद है डॉन, है ना, ये वाला जो क्वेश्चन दिख रहा है आपको, डॉन Bright lawn indicate. इस वर्ड में ड्रॉन और जो ब्राइट लॉन वर्ड आया है उस वो किस चीज़ को इंडिकेट करता है उसको ढूंढना है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं पोएम में और देखते हैं उसके मीनिंग्स क्या है या हमको क्या बताना चाह रहा है उस पोएम में, ठीक है। चलिए अब समझ के पढ़ते हैं पोएम को और अच्छे से समझते हैं कि क्या क्या है इसके मीनिंग्स और इसको किस तरह से हम आंसर उसका ढूंढ सकते हैं। ओके, तो देखिए, I know why the caged bird sings, a free bird leaps on the back. मुझे पता है कि क्यों जो केज्ड बर्ड होता है, केज्ड मतलब केज मीन्स पिंजरा, तो पिंजरे में जो बंद चिड़िया होती है वो क्यों सिंग करती है या गाना गाते रहती है या बोलते रहती है, है ना, या तो वो मुझे पता है। अब free bird leaps on the back, और जो फ्री बर्ड्स होते हैं उन लोग लिफ्टिंग करते रहते हैं। लिप करना मतलब उछल कूद करते रहना, उड़ते भागते रहना, ठीक है। वो ऐसा क्यों होता है मुझे पता है, ऐसा बोल रहे हैं जो राइटर है। आगे, of the winds and floats downstream till the current ends and dips his wing. आगे वो फ्री बर्ड्स के बारे में और बताते हैं कि जो फ्री बर्ड्स होते हैं वो क्या करते हैं, हवाओं में इधर उधर सैर करते रहते हैं, फ्लोटिंग करते रहते हैं। फ्लोट करना मतलब हवाओं में उड़ना है ना, और नीचे की तरफ फ्लोट फ्लोट करना मतलब जंप करना नीचे की तरफ डाउन में, है ना। Till the current end and dips are his wing, his in the orange sun sun rays and dares to claim the sky. तो वो हवाओं में गोते लगाते रहते हैं, है ना, और ऑरेंज सन रेज में जो ऑरेंज सूर्य की जो रोशनी है, सन रेज है, उसके साथ खेलते रहते हैं और ऐसा फील करते हैं कि वो जो पूरा स्काई है, पूरा आसमान है, वो उसका खुद का है। क्लेम करना मतलब एक दावा करना। आगे देखो, but a bird that stalk down his narrow cage can seldom see through his bar of rage. लेकिन ऐसे जो बर्ड्स हैं बेचारे जो पिंजरे में बंद होते हैं, उन लोग सिर्फ अपने जो नेरो, नेरो मीन्स पतला, जो नेरो उनके केज, उसको सिर्फ वो झांक सकते हैं और नीचे देख सकते हैं, और कभी भी या कभी कभार ही बड़ी मुश्किल से ही वो अपने रेज, है ना, बार ऑफ जो रेज है या जो अपनी जो भी उनकी क्षमता है उससे बाहर का वो काम कर सकते हैं, है ना, क्योंकि वो पिंजरे में बंद है, वो कुछ कर नहीं सकते। His wings are clipped and his feets are tied. उनकी जो विंग्स है, पंख है, वो क्लिप्ड है, बंधे हुए हैं बेचारे के पंख, है ना, और उनकी जो फीट है, जो उनको पैर है, वो भी बंधे हुए हैं। So he opens his throat to sing. और इसी कारण अब देखो पंख बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं का मतलब क्या है, क्योंकि वो पिंजरे में बंद है तो बंधे के समान ही है ना। So he opens his throat to sing, और इसी कारण से वो अब, अब बेचारा पैर तो बंधा हुआ है, पंख भी बंधा हुआ है, तो सिर्फ उनके पास क्या है, उनका जो थ्रोट है, उनके जो गला है या मुंह है, वही बस है कुछ करने के लिए। इसी कारण से वो उसी को ओपन करता है और उसी को चलाते रहते हैं दिन भर, है ना, जो पिंजरे में बंद चिड़िया है वो। आगे देखो, the free bird thinks of another breeze. जो फ्री बर्ड है, सॉरी है ना, जो फ्री बर्ड है, खुले के में उड़ने वाले पक्षी है, वो दूसरे ही तरह से उनका सोच रहता है। वो another breeze means, breeze means होती है मंद हवाएं या जो हल्की हवाएं चलती हैं वो, तो वो अलग ही दुनिया में रहता है, वो हवाओं के साथ खेलते रहता है। In the trade winds soft through the sighing trees, और जो हवाओं के साथ उड़ते हुए जो पेड़ है उनमें बैठते रहती है, उनके साथ खेलती रहती है, इस तरह से वो मदमस्त वो घूमते रहता है। And the fat worms waiting on the dawn bright lawn. Worms means होती है जो कीड़े होते हैं एक तरह के, है ना, उसको वॉर्म्स बोलते हैं ना, कीड़े मकोड़े। तो वो जो फैटी मोटे मोटे जो कीड़े हैं उन लॉन में, लॉन मीन्स होता है कोई कोई जगह या कोई मैदान, है ना, उस जगह में उनके लिए बहुत सारे, उनके खाने के लिए बहुत सारे कीड़े मकोड़े उनके वेट करते रहते हैं, जिसको वो बड़ी ही मजे से डाउन ब्राइट में, है ना, डॉन मीन्स होता है सुबह, अर्ली मॉर्निंग। डॉन मीन्स क्या होता है, अर्ली मॉर्निंग। देखिए मैं आपको बता दूं, दो वर्ड आप लोगों को जाननी चाहिए, dusk and dawn. Dusk and dawn. Dusk का मतलब होता है इवनिंग के जस्ट बाद के समय, है ना, और डॉन का मीन्स होता है जस्ट अर्ली मॉर्निंग, जो सुबह होती है सनराइजिंग से जस्ट पहले, और ये सनसेट के जस्ट बाद डस्क। डस्क शाम को बोलते हैं, डॉन सुबह को बोलते हैं, ठीक है। आगे देखिए, and he names the sky his own, और वो क्या करते हैं इस तरह से पूरा स्काई को अपना खुद का नाम करवा करवाते हैं, मतलब इधर उधर वो खुद का अधिकार समझते हैं उस पूरे आसमान में। आगे, but a caged bird stand on the grave of dreams, his shadow stands on a nightmare screams. लेकिन जो पिंजरे में बंद पक्षी है बेचारे, उन लोग ऐसा लगता है उन लोगों को जैसे वो ग्रेव, ग्रेव ग्रेव का मतलब होता है कब्र, है ना, मृत्यु का कब्र। तो वो क्या करते हैं बेचारे, वो सिर्फ अपने पिंजरे में बंद इस तरह से फील करते हैं जैसे अपने कब्र में बैठकर वो अपने सपने देख रहे हैं, और ऐसे सपने कभी पूरे नहीं हो सकते, है ना। His shadow stand on a nightmare scream, और उनकी जो छाई है, छाया है या परछाई है या वो खुद है, वो नाइटमेयर स्क्रीम मतलब दुख भरा चीख के साथ वो अपना पूरा लाइफ स्पेंड करते हैं। नाइटमेयर का मतलब होता है एक बहुत ही कटु अनुभव, ठीक है। स्क्रीम मीन्स होता है चीख या चिल्लाना। His wings are clipped and his feets are tied, so he opens his throat to sing of freedom. उनके क्योंकि पंख और पैर बंधे हुए हैं, इस कारण से वो अपना थ्रोट या गला ओपन करते हैं या खोल खोलते हैं किस चीज़ के लिए, फ्रीडम फील करने के लिए, ठीक है। चलो तो ये हो गया, हमने समझ लिया इसका जो भाव है पोएम का, उसको मीनिंग को। अब हम चलते हैं क्वेश्चन में और सही आंसर निकाल निकालते हैं, ठीक है। पहला, graves of dreams means, graves of dreams अभी जस्ट मैंने बताया, graves of dreams means his dreams can not be achieve, है ना, मतलब एक ऐसा ड्रीम जिसको प्राप्त नहीं किया जा सकता, उसका मतलब होता है ग्रेव्स ऑफ ड्रीम्स, मतलब ऐसा ड्रीम जो कब्र में दब गया है, है ना, ग्रेव्स ऑफ ड्रीम्स। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। He does not like to dream, ऐसा तो नहीं होगा, ड्रीम्स should be buried ये भी नहीं होगा, और ड्रीम्स आर टाइम वेस्ट ऐसा भी नहीं होगा, तो पहला ऑप्शन सही है, ठीक है। आगे कोई क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 में, क्लेम्स the sky, sky को क्लेम करना, यहाँ मैंने अच्छे से बताया था ऊपर, है ना। क्लेम्स द स्काई मीन्स क्या होगा, चलिए आप बताइए। Feels that he owns the sky, ऐसा फील करना कि वो ना स्काई का ओनर हो, ओन करता हो स्काई को, है ना, उसका मालिक हो, ऐसा फील करना। देखो यहाँ पर love the sky, flies in the sky या शोर इन द स्काई नहीं होगा, ये अपना ऑप्शन नंबर 1 सही होगा, ठीक है। ऐसा फील करना कि वो स्काई उसका खुद का है, ठीक। आगे चलते हैं 68 में, trill in the poem means, trill जो वर्ड आया है पोएम में उसका मतलब क्या है, तो ट्रील का मतलब होता है एक तरह का साउंड, म्यूजिकल साउंड, है ना। ट्रील का मतलब क्या होता है, एक तरह का म्यूजिकल साउंड, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन में, the words and phrases in the poem that describe the caged birds restlessness are.
ऐसे वर्ड्स को बताने हैं जो केज्ड बर्ड या पिंजरे में बंद जो बर्ड है ना, उसकी रेचलेसनेस या उसके बेचारेपन को हमको शो करता है। रेचलेसनेस मीन्स बेचारेपन, है ना। तो देखो यहाँ पर breeze grave clipped, breeze means तो हवा होता है, तो ये नहीं आ गया, है ना। Fearful trill worm, worm means होता है कीड़ा, तो यहाँ पर भी उसके बेचारेपन का कोई मतलब नहीं है। Fearful trill grave feet, feet मतलब उसके पैर, तो यहाँ भी नहीं है। ये वाला जैसा देखेंगे आप, ये तीन वर्ड है और तीनों वर्ड उनके बेचारेपन को शो कर रहा है। फियरफुल ट्रीज मतलब बहुत दर्दनाक या डरावना उनकी आवाज़, ग्रेव मतलब एक तरह का कब्र में मतलब दुख भरा कोई चीज़ भी होता है, क्लिप्ड मतलब बंधा हुआ, तो यही पहला ऑप्शन है हमारा सही आंसर, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट में, डॉन ब्राइट लॉन इंडिकेट, जो डॉन ब्राइट लॉन वर्ड आया है वो किस चीज़ को इंडिकेट करता है, तो मैंने बताया था आप लोगों को डॉन की मीन्स क्या होता है, अर्ली मॉर्निंग, है ना, डॉन मीन्स अर्ली मॉर्निंग। तो इस तरह से इसके पांचों पांच क्वेश्चन थे इस Unseen Poem का, पांचों क्वेश्चन के आंसर हमने अच्छे से निकाला और आई होप कि आपको समझ में आया होगा चीज़ें कि क्या क्या करनी चाहिए किसी unseen poem को solve करने के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो और पोएम समझ में आया हो तो वीडियो लाइक जरूर करिएगा, चैनल नहीं हो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिए। चलिए फिर thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।